हे गाइस, आज हम स्टार्ट करते हैं the loyal pin episode 3 का नेक्स्ट Spoiler. प्रिंस अनंत की शादी की सेरेमनी बहुत बड़ा इवेंट माना गया, जो सारी रॉयल फैमिली के लिए बहुत इज्जत लेकर आया और उन्हें शहर भर में पहचान मिली। ये इवेंट ट्रेडिशनल रिचुअल से भरा हुआ था। सुबह के एलिगेंट वाटर पोरिंग सेरेमनी से लेकर शाम के ग्रैंड और स्पेक्टेक्युलर वेडिंग सेरेमनी तक। चर्चा का मुद्दा सफ्तारत पैलेस की शानदार और लग्जूरियस सेटिंग्स थी, जहां किंग ने अपने बड़े बेटे की शादी के लिए अलग-अलग सेक्शंस बनवाए। मेहमान सभी हाई सोसाइटी के लोग थे जो बड़ी संख्या में इकट्ठा हुए थे, या फिर नोबल और हैंडसम ग्रूम प्रिंस अनंत और लेडी पार्वती के परफेक्ट मैच पर चर्चा हुई, जो कंटेम्प्ररी ब्राइडल गाउन्स में बहुत ही खूबसूरत लग रहे थे। सबसे ज़्यादा चर्चा का विषय था प्रिंस की छोटी बेटी प्रिंसेस अनिल की खूबसूरती। इस सेरेमनी को अटेंड करने के लिए लेडी एंगफा भी आई थी। वो प्रिंस चक्कम एंड प्रिंसेस दारा राय की छोटी बेटी थी, जो प्रिंसेस अलिसा की बड़ी बहन थी। अगर लेडी एंगफा प्रिंस अनंत की शादी में खुद नहीं आती तो उसे ये लगता कि जो लोग प्रिंसेस अनिल की ब्यूटी के बारे में तारीफ़ कर रहे हैं वो सिर्फ प्रिंस एंड प्रिंसेस अवतारत को खुश करने के लिए अनिल की ब्यूटी को एग्जैजरेट कर रहे हैं। लेडी एंगफा ने जब अनिल को बचपन में देखा था तब भी उसकी नज़र में अनिल खूबसूरत और शरारती लड़की थी, पर जब उसने जवान अनिल को देखा तो वो देखती रह गई। अब अनिल की पर्सनैलिटी उसके मिस्चीवियस पास्ट के बिल्कुल ऑपोजिट थी। जब एंगफा ने प्रिंसेस अनिल को सुबह की सेरेमनी में देखा तो उस मोमेंट उन्हें रियलाइज़ हुआ कि प्रिंसेस अनिल की खूबसूरती के बारे में अफवाह बिल्कुल भी बढ़ा चढ़ा कर नहीं बताई गई थी। सुबह की सेरेमनी में अपनी आंखों के सामने प्रिंसेस अनिल को एक पर्ली वाइट लेस ब्लाउज और स्मोक ग्रे स्कर्ट पहने देखा, जो एक स्वीटनेस और सोलमनिटी को एक्सक्यूट कर रहा था। और शाम की वेडिंग सेरेमनी में अनिल ने जो ब्रिक रेड गाउन पहना था, उसके साथ उसका सिंपल मेकअप उसे बहुत कॉम्प्लीमेंट कर रहा था। चाओ एंगफा का ध्यान इन दोनों सेरेमनीज में सिर्फ प्रिंसेस अनिल के ऊपर था और प्रिंसेस अनिल की वो छवि लेडी एंगफा के दिमाग में दिन भर रही और उसे परेशान करती रही। वो प्रिंसेस अनिल से ऑब्सेस हो रही थी, इसलिए क्यूरियोसिटी के साथ उन्होंने डिसाइड किया कि वो प्रिंसेस अनिल से पाइन पैलेस में मिलने जाएगी। प्रिंस अनंत की शादी के एक दिन बाद उन्हें जानने की इच्छा थी कि क्या प्रिंसेस अनिल अपने कैजुअल अटायर में भी उतनी ही खूबसूरत लगती है जितनी वो शादी की सेरेमनीज में ट्रेडिशनल अटायर में लग रही थी, जिसके बारे में सोच सोच कर एंगफा को रात भर नींद नहीं आई।
जब वो प्रिंसेस अनिल से उसके पाइन पैलेस में मिलने गई तो प्रिंसेस अनिल ने एक ब्राइट वाइट शर्ट और क्रीम कलर शॉर्ट पहने थे जो उसके घुटनों तक ही थे। अनिल के चेहरे पर मिनिमल मेकअप था जो एंगफा के दिल को और भी ज़्यादा अनिल की तरफ अट्रैक्ट कर रहा था। अनिल अपनी ट्रेडिशनल ड्रेस के मुकाबले इस वक्त एंगफा को और ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रही थी। लेडी एंगफा को ये रियलाइज़ हो गया था कि उनका ये विजिट प्रिंसेस अनिल के साथ एक रियल स्ट्रगल होने वाला है। प्रिंसेस अनिल, आपका पैलेस बिल्कुल वैसा लगता है जैसे मैंने वेस्टर्न मैगजीन्स में देखा था, बिल्कुल खूबसूरत और इनवाइटिंग, एंगफा ने कहा। इस वक्त एंगफा एक सिंगल ग्रे सोफा पर बैठी थी, बालकनी विंडो के पास, प्रिंसेस अनिल के सामने। उसने पूरे पाइन पैलेस को बहुत ध्यान से देखा और पैलेस की खूबसूरती की तारीफ़ की। अनिल मुस्कुराते हुए कहती है, आपको पैलेस पसंद आया चाओ? तो सेम स्माइल के साथ एंगफा अनिल की आंखों में देखते हुए कहती है, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया चाओ। मेरे फादर का पैलेस भी बड़ा और खूबसूरत है, पर आपके पैलेस में बहुत कोजीनेस है जो मुझे अपने पैलेस में फील नहीं होती। तभी अनिल पोलाइट जेस्चर के साथ कहती है, आपका पैलेस भी काफ़ी सुंदर है चाओ, खासकर उसका आर्किटेक्चर बहुत रॉयल है। तब एंगफा उसे जवाब में कहती है, आप आर्किटेक्चर स्टूडेंट हो, इसलिए आपकी नज़र आर्किटेक्चर की माइन्यूट डिटेल्स को नोटिस कर लेती हैं। और फिर दोनों हंसते हंसते बातचीत करते रहते हैं। प्रिंसेस अनिल ने एक वाइट सेरामिक टी पॉट से उनके लिए चाय डाली जो सेंटर टेबल पर रखा था। फिर उसने टी कप को एंगफा की तरफ एलिगेंट और ग्रेसफुल जेस्चर के साथ बढ़ा दिया। ये इंग्लिश टी है, मैं लंदन से साथ लाई हूँ, क्या आप टेस्ट करना चाहेंगी चाओ? ये मैंने खुद बनाई है, प्रिंसेस अनिल ने कहा। एंगफा ने धीरे से चाय की सिप लेते हुए मुस्कुराते हुए कहा, चाय बहुत अच्छी लग रही है चाओ। मुझे खुशी हुई आपको अच्छी लगी, प्लीज़ आप एंजॉय कीजिए, प्रिंसेस अनिल ने धीरे से मुस्कुराते हुए कहा। या फिर हो सकता है कि आपने बनाई, इसीलिए इतनी डिलीशियस लग रही है, एंगफा ने स्वीट क्लियर वॉइस में जवाब दिया। ये सुनकर प्रिंसेस अनिल को अपने बड़े भाई की याद आई जो मन ही मन अभी भी एंगफा से प्यार करता है। प्रिंसेस अनिल ने देखा था अपने भाई को, जिसकी आंखों में एक ब्लेंड ऑफ सॉम्बरनेस और एन्चैंटमेंट थी जब वो एंगफा की तरफ देख रहा था अपनी शादी की रात, अपनी फीलिंग्स को छुपाने की कोशिश करते हुए। मेरे बड़े भाई अब तक मूव ऑन नहीं कर पाए हैं, उनकी भी गलती नहीं है। चाओ एंगफा है ही इतनी खूबसूरत और ख़ासकर इनकी आवाज़ कितनी प्यारी है, प्रिंसेस अनिल ने मन में सोचा।
चाओ एंगफा का प्यारा ओवल चेहरा, उनके डेलिकेट आईब्रोज और उनकी आंखों का रेडियंस जो शाम की धूप में और भी चमक रहा था, पाइन पैलेस की बैल्कनी विंडो से आने वाली सनलाइट में। प्रिंसेस अनिल ने एक जेंटल साय के साथ एंगफा की तरफ देखा और अपने बड़े भाई के बारे में सोचते हुए उसकी न्यूली वेड लेडी पार्वती के लिए मन ही मन में सॉरी भी फील किया। अनिल ने एंगफा को जवाब देते हुए कहा, आप मेरी कुछ ज़्यादा ही तारीफ़ कर रही हैं चाओ। तब एंगफा कहती है, नहीं सच में टी बहुत ज़्यादा टेस्टी है, मैं कुछ भी बढ़ा चढ़ा कर नहीं बोल रही हूँ। तब अनिल उसे मुस्कुराते हुए कहती है, अगर आपको टी इतनी अच्छी लगी तो प्लीज़ आप बार बार मुझे आपके लिए टी बनाने का मौका दें और फ्रिक्वेंटली विज़िट करें। अनिल की प्यारी आवाज़ सुनकर एंगफा उसमें एकदम मदहोश हो गई। उसकी ज़िंदगी में बहुत से लड़कों ने उसे रिलेशनशिप के लिए अप्रोच किया था, पर उसने कभी भी उन लड़कों पर ध्यान नहीं दिया। उसे आज तक कभी किसी के लिए इतनी अट्रैक्शन नहीं फील हुई थी जितनी वो अनिल की तरफ इस वक्त महसूस कर रही थी। वो एक टक अनिल के प्यारे चेहरे को देखे जा रही थी, जैसे मानो उसके ऊपर अनिल की खूबसूरती ने जादू कर दिया हो। और वो मन ही मन बार बार अपने आप को कोसे जा रही थी कि ये क्या हो रहा है मुझे, मैं ऐसे कैसे फील कर सकती हूँ अनिल के लिए जो मेरी एक कज़न है और उससे भी बढ़कर वो एक लड़की है मेरी ही तरह। एंगफा अपने दिल और दिमाग से लड़े जा रही थी। प्रिंसेस अनिल ने जब देखा कि लेडी एंगफा कुछ नहीं बोल रही हैं और किसी अननोन रीज़न की वजह से अपने ख्यालों में खोई हुई हैं, तो उसने टॉपिक चेंज करने के लिए एंगफा से उसके फादर की हेल्थ कंडीशन के बारे में पूछा। आपके फादर की हेल्थ अब कैसी है? माँ ने कहा था कि उनकी तबीयत ठीक नहीं है, इसलिए आंट दारा राय भी बड़े भाई की शादी को अटेंड करने नहीं आ पाई। कि मेरे पिता की हालत स्टेडिली डिक्लाइन कर रही है और शादी के कुछ दिन पहले उनकी तबीयत और ख़राब हो गई थी, इसलिए मेरी माँ शादी में शामिल नहीं हो सकी क्योंकि उनको फादर की देखभाल करनी थी। अनिल कहती है, जब से मैं वापस आई हूँ मैं अपने अंकल और आंट से मिल नहीं पाई हूँ, मैं बहुत जल्द उन्हें विज़िट करूँगी। तब एंगफा खुश होकर कहती है, बिल्कुल चाओ, जब भी आप चांगमाई आने का प्लान करें तो मुझे मौका दीजिएगा कि मैं आपको अपना शहर घुमा सकूं। मैं उस दिन का इंतज़ार करूंगी। तब अनिल हंसते हुए कहती है, नहीं नहीं चाओ, आपको बॉदर होने की ज़रूरत नहीं है। अनिल के प्यारे डिम्पल्स फिर से देखकर अपने ऑब्वियस एक्सप्रेशंस को छुपाने के लिए एंगफा फिर से चाय की सिप लेती है, क्योंकि उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो कैसे अनिल की बातों का बिना अपने दिल की फीलिंग्स को जाहिर किए जवाब दे। तभी एक आवाज़ और कदमों की आहट आती है, अनिल मैं तुम्हारे लिए। लेडी पिन तभी पाइन पैलेस में एंटर करती हैं। इस Spoiler के लिए अभी इतना ही गाइज, और बहुत जल्द हम मिलते हैं नेक्स्ट Spoiler के साथ जो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। तब तक के लिए अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो please like, share and subscribe to my channel. Thank you.